समस्याओं का समाधान ऋषि चिंतन से। कहते हैं कि दुष्टों पर दया करो, किंतु दुष्टता से लड़ो मरो, यह कैसे संभव है? समाधान। अक्सर लोग दुष्टता और दुष्ट को एक ही वस्तु समझ लेते हैं और एक ही ढेले से दोनों को शिकार बना देते हैं। बीमार और बीमारी एक ही वस्तु नहीं है। जो डॉक्टर बीमारी के साथ बीमार को भी मार डालने का इलाज करता है, उसकी बुद्धि को क्या कहें? आप दुष्टता और दुष्ट के बीच अंतर करना सीखिए। हर व्यक्ति को अपनी ही तरह पवित्र आत्मा समझिए। आत्मा किसी की दुष्ट नहीं है, वह तो सत्य, शिव और सुंदर है, सच्चिदानंद स्वरूप है। दुष्टता तो अज्ञान के कारण उत्पन्न होती है। यह अज्ञान एक प्रकार की बीमारी ही तो है। अज्ञान रूपी बीमारी को मिटाने के लिए हर उपाय काम में लाना चाहिए, परंतु किसी से व्यक्तिगत द्वेष न मानना चाहिए। व्यक्तिगत द्वेष भाव जब मन में घर कर लेता है तो हमारी निरीक्षण बुद्धि कुंठित हो जाती है। वह नहीं पहचान सकती कि शत्रु में क्या बुराई और क्या अच्छाई है। ऐसा व्यक्ति अपनी आंखों के पीलिया रोग को नहीं समझ पाता। उसे दूसरे के चेहरे पर पीलापन दिखाई पड़ता है। उसे पांडु रोग समझकर उसका इलाज करने लगता है। अपनी बीमारी की दवा दूसरों को खिलाता है। जालिम और दुष्ट, क्रोधी और परपीड़क इसी अज्ञान से ग्रसित होते हैं। उनके मन में स्वार्थ एवं द्वेष समाया हुआ होता है। फलस्वरूप इन्हें दूसरों में बुराइयां ही बुराइयां नजर आती हैं। इस बुद्धि भ्रम का ही इलाज करना है। बीमारी को मारना, बीमार को बचाना है। द्वेष भाव से किसी को बुरा समझना या उसकी भलाइयों को भी बुरा कहना अनुचित है। जैसे एक विचारवान डॉक्टर रोगी की सच्चे हृदय से मंगल कामना करता है और निरोग बनाने के लिए स्वयं कष्ट सहता हुआ जी तोड़कर परिश्रम करता है, वैसे ही आप पापी व्यक्तियों को निष्पाप करने के लिए साम, दाम, दंड, भेद चारों उपायों का प्रयोग कीजिए, पर इन पापियों से किसी प्रकार का निजी राग द्वेष मत रखिए।
आप तो दुष्टता से लड़ने को तैयार रहिए, फिर चाहे वह दूसरों में हो, चाहे अपनों में हो या खुद अपने अंदर हो। पुस्तक समस्याओं का समाधान ऋषि चिंतन से, पृष्ठ सत्यासी। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, कमेंट करें और अपनों के साथ शेयर ज़रूर करें और हमारे यूट्यूब चैनल ऋषि चिंतन को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। धन्यवाद।